हेलो फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत है हमारी चैनल मॉबी जोन फिक्सर में और आज हमारे पास S10e Samsung का जो फॉन है उसका फ्रंट ग्लास डेमेज है तो आपको इसका फ्रंट ग्लास आज रीफर्बिस करके हम दिखाने वाले है तो एंड तक बने रही है हमारी वीडियो पर और लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और आप जैसे के देख रहे हो फॉन को ओपन करने के लिए हमने इसका बेक जो ग्लास है उसको हीट किया है और OCA के वेश्ट पेपर की सहायता से हमने उसको ओपन कर दिया है अभी दोस्तों फॉन के जो स्क्रू है सभी स्क्रू को हटा देना है हमें ओपन कर देना है खोल देना है उसके बाद में दोस्तों फॉन को दोस्तों जो इसका एनेप सी पेड है वहाँ से उपर कर लेना है ग्लू लगाओ तो OCA के OCA के पत्ते की सहायता से दोस्तों उसको कट करके उसका जो पेकिंग है और रिंगर है उसको हटा लेना है उसके बाद में दोस्तों पेटरी डिस्प्ले का बेल्ड और फ्रंट कैमेरे को हमें कनेक्टर को निकालके मदर बोड को निकालना है अभी इसमें स्क्रू भी लगे है दोस्तों तो स्क्रू को पेले हमें ओपन कर लेना है मदर बोड पर भी स्क्रू लगे है उसे भी ओपन करके हमें मदर बोड को डिस्प्ले से बाहर निकालना है बैटरी को भी IP की help से IP डाल कर डिस्पले हीट करके blade से अत्तर करनी है दोस्तो और इस तरीके से आपको बैटरी भी निकाल लेनी है उसके बाद में डिस्पले को जो है वो सेपरेटर पर रख देना है और सेपरेटर का टेमपरेचर आप देख रहे हो 140 डिक्री है इस पर थोड़ा हीट होने देना है और जहां से डिस्पले डेमेज है आप देख सकते हो फ्रंट कैमेरा जो है उस साइट से डिस्पले डेमेज है दोस्तो तो हमें उस साइट से blade से glass को अधर करना है अधर करके entry लेने की try करनी है entry आपने देखा entry हमें wire से नहीं मिली तो फिर से दोस्तो हमें IP डालके entry लेने की try करनी है इस बार हम OCA का जो waste paper है उसको glass के और डिस्पले के बिच में enter करकर entry लेने की try करेंगे और हमें entry मिल गई है दोस्तो ग्लास के जो broken piece है वो निकल रहे है आप देख सकते हो IP डालकर हमें बहुत ही आराम से glass के जो damage पी से उसको निकाल देना है और OCA glass के अंदर थोड़ा सा enter करके हमें entry लेने है आपने देखा कितनी आसानी से हमें entry मिल गई है अगर एक बार entry हमें सही तरह सही तरीके से मिल जाती है तो display जो है दोस्तो वो बहुत ही आसानी से display का glass जो है वो separate हो जाता है और उसके बाद में हमें बहुत ही आसानी से display को separate कर देना है उसके glass को निकाल देना है अब इसके लिए आप देख सकते हो उपर की साइट से दोस्तों हमे एंट्री आगे नहीं मिल रही है तो blade से glass को थोड़ा सा दबा कर cutting wire को थोड़ा सा glass के अंदर दबा कर हमने एंट्री ले लिये तो हमें आगे entry मिल गई है और आप देख सकते हो कितनी speed से glass separate हो रहा है क्योंकि display का जो temperature है separate gutter का जो temperature है दोस्तो वो perfect है इसके लिए बहुत ही आसानी से OCA glue cutting हो रहा है glass display में से हट रहा है दोस्तो दोस्तो अगर आप भी इस तरीके से काम करोगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी paper display है दोस्तो और paper display की जो कोश्ट है दोस्तो वो जादा होती है paper display 10,000 के उपर ही display आती है दोस्तो तो अगर आप paper display में अगर आप काम करते हो तो बहुत ही सावधानी रखिये और हम जिस तरीके से trick बताते है दोस्तो उस तरीके से काम करिए तो बहुत ही इजी ली दोस्तों आप ग्लास बना पाओगे पेपर डिस्प्ले में तो अभी हम जो है ग्लू साफ कर रहे हैं ग्लू हमारा ग्लू रिमूवर की हेल्प से हमने तकरिबन ग्लू को हमने रिमूव कर दिया है नीचे की साइड से दोस्तों जहां पर फ्लेक्स बेल्ट है वहां पर से बहुत ही सावधानी से ग्लू को साफ करना है अगर हमारा ग्लू रिमूवर है वह वहां पर टच होता है तो लाइनिंग आ सकती है तो इसके लिए हमें बहुत ही साहुदानी से काम करना है दोस्तो पी जैसे मोटा मोटा जो ग्लू डिस्पले पर था वो हड़ी आता है उसके बाद में हमें केमिकल जो है उसको स्पंच में लेके साफ कर देना है दोस्तो केमिकल हम 8333 जो chemical आता है उसको use करते है उसके बाद में दोस्तों इसके left और right में gas kit लगी हुई होती है उसको remove करना होता है तो उसके लिए हम OCA का waste paper लेकर उसमें IP display के अंदर IP डाल कर उसको cut करते है जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हो बहुत ही सावदानी से हमें cut करना है gas kit को यह आप जो देख रहे हो black color की gas kit है दोस्तों यह एक प्रकार का glue आता है दोस्तों जो display को frame के अंदर चिपकाई रखता है इसे भी दोस्तों remove कर लेना है इसको remove करने की trick हम आपको अभी दिखा रहे है आप देख रहे हो दोस्तों left और right से दोनों तरब से हमें glue को हटा देना है उसके बाद में यह जो display है दोस्तों वो दूसरी side से भी बीच में से भी चिपकी हुई होती है तो उसका भी glue हमें remove करना होता है जैसे कि दोस्तों one plus 80 है one plus की display वो बीच में से चिपकी हुई नहीं आती है पर samsung की जो display है वो उसमें side में तो gas kit लगी होती है उसके अलावा दोस्तों बीच में भी glue उसमें लगा हुआ होता है तो उसको भी सावधानी से हटाना हमें होता है कट करना होता है glue को आप वीडियो में देख रहे हो इस तरीके से हमें display को frame से हटाना है देखें दोस्तों हमने पहले entry ले ली उपर की side से OCA का waste जो paper है उसके बाद में हमने जो cutting wire है उससे glue को cut किया है बहुत आसानी से cut हो गया है दोस्तों जब भी हम cutting wire से display को cut कर रहे हो दोस्तों display के glue को cut कर रहे है तब हमें इसका belt आता है display belt आता है उसका भी दोस्तों बहुत ही ध्यान रखना है हम cut करते समय अगर display belt पे हमारा जो wire है वो touch हो जाएगा तो हमारा display का belt है वो cut हो जाएगा तो उसका भी ध्यान रखना है अभी देखिए हमारी जो डिस्पले है वो फ्रेम से भी दोस्तो बाहर निकल चुकी है अभी डिस्पले को हम एक बार चेक कर लेंगे दोस्तो पेपर डिस्पले का काम करते समय सबसे आसान ट्रीक है दोस्तो यह आप इस तरीके से काम कर सकते हो पेपर डिस्पले पर और डिस्पले को हमने लगा दिया है अभी डिस्पले को हम चेक कर लेंगे देगे डिस्पले एकदम ही ओके और टच भी इसका ओके है टच चेक करकर भी हम इसको बता देंगे तो हमारी डिस्प्ले एकदम ओके आउट फ्रेम हो गई है और सक्सेस ग्लास भी निकल गया है इसके बाद दोस्तों हमें इसका OCA करना है तो डिस्प्ले को साफ क्लीन करके फाइनल 530 की हेल्प से हमें ग्लास लगाना है ग्लास लगाते समय दोस्तों हमें जो फ्रंट कैमेरा है उसका एलाइगमेंट सही तरीके से बिठा कर ग्लास को दोस्तों बिठा देना है अगर कैमेरे का हॉल और डिस्प्ले का कैमेरे का हॉल और ग्लास का कैमेरे का हॉल दोस्तों प्रोपर बैड़ी आता है तो हमारी डिस्प्ले जो है वो आसानी से ग्लास और डिस्प्ले बेड़ी आएगी जिस तरीके से आपने वीडियो में देखा इसके बाद में हमें इसका OCA करना है OCA के लिए दोस्तों देखिए हम जो इसकी हीटिंग है वो 55 पे रखते है प्रेशर हमने 20 के आसपास रखा है वेक्यूम टाइम जो है दोस्तों हमने 40 रखा है और इसका जो लेमिनेशन पंचिंग टाइम है वो 20 सेकन रखा है तो आप भी दोस्तों ये टाइम रखकर OCA पंचिंग कर सकते हो अभी डिस्पले देखिए अमारी बन चुकी है OCA हो गया है लेमिनेशन हो गया है और डिस्पले दोस्तों अमारी एकदम ही 0-0 बनी है दोस्तों इसमें किसी प्रकार का कोई ड़स्ट भी नहीं है और कोई वेव नहीं आया है S10E मोडल ऐसा है जिसमें वेव आने का प्रॉबलम है पर अभी कोई वेव नहीं आया है और उसके बाद में हमने डिस्प्ले को दो या तीन मिनिट बबल रिमुवर में रख दिया था बबल रिमुवर में अगर रखने के बाद चेक कर लेना है बबल नहीं है अगर बबल नहीं है डिस्प्ले में तो इसको यूवी क्योर कर देना है एक से डेड़ मिन्ट यूवी में रखके अभी हम इसको फिटिंग कर देंगे दोस्तों फिटिंग के समय जो ग्लू मिलता है वो ग्लू की सहायता से डिस्पले को हम फ्रेम के अंदर फिट करेंगे और ग्लू कैसे हम लगा रहे हैं आप देख रहे हैं इस तरीके से ग्लू को लगाना है दोस्तों बहुत ही आसान है दोस्तो फ्लेट डिस्प्ले में ग्लास चेंज करना आप इस तरीके से ग्लास चेंज करते हो दोस्तो तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा आसानी से आप ग्लास चेंज कर सकते हो आप पेपर डिस्प्ले जो आती है सबसे कोसली डिस्प्ले आती है सै मदर बोर्ड हमने फ्रेम के अंदर लगा दिया है डिस्प्ले चिपका दिये और केमेरा बेटरी और जो डिस्प्ले का बेल्ट है वो हमने कनेक कर दिया है मदर बोर्ड के साथ उसके बाद में जो एनेपसी बेल्ट है और उसका पत्ता है और रिंगर है उसको इसक्रू मार दे किसी भी ग्लू लगाए बिना दोस्तो कमपनी का ग्लू यूज करके हम इसको फीट कर देंगे तो दोस्तो आप इस तरीके से S10E की दोस्तो डिस्पले बना सकते हो बड़ी आसानी से और आपको अगर हमारा वीडियो पसंद आया हो तो सब्सक्राइब कर लिजिएगा लाइक भी कर लिजिएगा दोस्तो और फाइनली हमें देखिए रिंग रबबर की सहायता से हमने जो बेक कवर और डिस्पले लगाई है उसको फीट कर दिया है उसके बाद मैजिक टैप से उपर नीचे से दोस्तो लगाकर हमें उसको भी फीट कर देना है आप वीडियो में देख रहे है इस तरीके से फीटिंग कर देना है फीटिंग भी दोस्तो अगर फीटिंग में भी हमें ध्यान रखना होता है इस तरीके का दोस्तो अगर fitting होगा तो पता भी नहीं चलेगा कि phone open हुआ है और glass change हुआ है तो दोस्तो आप इस तरीके से काम कर सकते हो phone का thank you दोस्तो